Ice plant चला भी लिया, फूल भी खूब सारे ले लिए। अब क्या मिलने वाला है, आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. तो मैं कर रही हूँ वाटरिंग अपने प्लांट्स पर। शाम का टाइम है और अचानक नज़र पड़ती है इन खिले खिले से फूलों पर। और ये शतावर यानी एस्पेरेगस के फूल हैं। बीज तो मैंने आपके साथ पहले भी शेयर किए हैं। रेड ग्रीन बहुत खूबसूरत से मोती जैसे फूल होते हैं, लेकिन इसके वाइट फूल भी बहुत खूबसूरत हैं। और पास ही में है हमारा ice plant. Botanical name Mesembryanthemum है और इसको मैंने ऑफ सीज़न में लिया, यानी सर्दियां जाने तक, इसलिए लिया था कि मुझे इसके सीड्स मिलेंगे। और जितने टाइम तक फ्लावरिंग होनी थी वो भी होती ही रही है। बहुत खूबसूरत फूल आते हैं। शाम का टाइम है, सनलाइट नहीं है, इसलिए इसकी ब्लूमिंग ऑफ हुई है। तो जिस चीज़ के लिए लिया था वो तो कामयाब हो गया है। इसके फूल खिले हैं और मैं प्रून जब तक करती रही हूँ तब तक इस पर लगातार फ्लावरिंग होती रही है। फिर कुछ टाइम के बाद फूलों का साइज़ थोड़ा सा छोटा हो गया। तब मैंने क्या किया, फूलों को जो बड़े साइज़ के फूल थे उन्हें छोड़ रखा था सीड्स के लिए। वैसे तो इस प्लांट को भी चलाया जा सकता है थोड़ी सी केयर के साथ। लगातार अगर हम प्रूनिंग करते रहते, फूल हटाते रहते तो ये फूल देता रहता, नहीं तो प्लांट तो बच ही जाता अगर हम इसको शेड में रख देते। लेकिन मुझे सीड्स चाहिए थे तो मैंने सीड्स ही बनाए हैं इस पर। तो ये छोटे-छोटे से फूल हैं जिनको हमें हटा देना है, थोड़े बहुत और आ जाएंगे। और यहाँ कुछ बीज हैं जो अब पककर तैयार हो चुके हैं, हरे से ब्राउन हो चुके हैं, और कुछ यहाँ हैं जो अभी कच्चे हैं। तो ये वाला देखिए, ये ब्राउन है और सूखा है, इसी में सीड्स होते हैं, कच्चे वाले में नहीं। ये पक चुका है और छूने पर हार्ड भी लग रहा है, तो इसको हम तोड़ लेते हैं। और दूसरा वाला अभी टोटल ब्राउन नहीं हुआ है, छूने पर सॉफ्ट है, इसको नहीं तोड़ते हैं। यही सीड में पक्का निकलेंगे सीड्स, आइए देखते हैं। तो आप ब्लैक क्लॉथ के ऊपर देखिए, मैं इसी के ऊपर इसके सीड्स निकालूंगी। काफ़ी बारीक सीड्स होते हैं, तो छूने पर ये बिल्कुल नहीं टूट रहा है। इसको दोनों हाथ से ही तोड़ना पड़ेगा। तो स्प्लिट जब हम करते हैं इसमें सीड्स झड़ते हैं और इतने छोटे सीड्स हैं जैसे कि पॉपी या पर्सलेन और पोटुलाका वगैरह के होते हैं। तो देख सकते हैं आप, जूमिंग पर दिखाते हैं। कुछ तो यहाँ पाउडर है पत्तियों का और बाकी के महीन महीन से सीड्स हैं, गोल गोल छोटे छोटे सीड्स हैं।
और ये काफ़ी बारीक है, इस वजह से इसको हम जूम पर दिखाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल पॉपी जैसे लगते हैं। अब इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं किसी पाउच में या फिर कागज़ में। कागज़ में रखिए, सोख लेता है जो अगर इसमें नमी होती है, लेकिन इसमें नमी नहीं है बिल्कुल भी, काफ़ी ड्राई है। तो हम इसको पेपर में बांध कर रखने वाले हैं। अब देखिए, शायद आप देख सकते हो, है ना, बिल्कुल पोस्ता दाना जैसे। तो इसको हम कागज़ में पैक कर कर पुड़िया बनाकर रख देते हैं और इसको सीज़न पर यानी सितंबर अक्टूबर में ग्रो करेंगे। आप पेपर पर भी देखिए, इसका जो बुरादा है पत्तियों का वो हटा दीजिए और बाकी के लपेट कर रख लीजिए। और एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अच्छे से एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।